हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ एमसीक्यू के बारे में। जैसे MES एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में। ये चार ऑप्शन आपके सामने होंगे, उसमें से सिर्फ क्वेश्चन और उसके आंसर के डिस्कस करेंगे। कच्ची सामग्री का आशय क्या है? तो कच्ची सामग्री में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि उत्पादन में प्र-, जो प्रयुक्त प्रत्यक्ष वस्तु होते हैं, जो कच्ची सामग्री जो अभी तक, जो अभी तक प्रोक्योरमेंट करने के बाद ना ही उस पर कोई प्रोसीजर हो चुकी है, उसे कहोगे आप कच्ची सामग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माल भंडारण में क्या शामिल होता है? माल भंडारण में शामिल होना चाहिए उत्पादन की कच्ची सामग्री। माल भंडारण में शामिल होना चाहिए उत्पादन की कच्ची सामग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछा है कि उत्पाद की मात्रा पर निर्धारण विधि क्या है? जब भी उत्पादन की मात्रा पर निर्धारण एवं गणना की विधि क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है। जब भी उत्पादन की मात्रा, उत्पादन की मात्रा और निर्धारण एवं गणना की विधि है कालांतर विधि। कौन सी विधि? कालांतर विधि। कौन सी विधि? कालांतर विधि। उत्पाद की मात्रा निर्धारण एवं गणना की विधि है कालांतर विधि। <clears throat> कौन सी विधि है? कालांतर विधि। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपके सामने है। यहाँ हमें पूछा है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से माल भंडार नहीं है। भैया कौन सा माल भंडार नहीं है? पूछा गया है कि कौन सा माल भंडार नहीं है, तो हमें ध्यान देना चाहिए इसमें से कौन सा माल भंडार नहीं होगा। कौन सा माल भंडार नहीं है? तो फिक्चर्स नहीं है, फिक्चर्स ये माल भंडार में नहीं आएगा। तो क्या अर्धनिर्मित माल? हाँ जी ये आएगा। स्टोर्स, फुटकर औजार, ये सब आपको स्टोरेज में दिखाई देंगे, मगर माल भंडार में फिक्चर्स नहीं आते। फिक्चर्स क्या होते हैं आप ये हमारा डिटेल वीडियो देखिए, आपको वहाँ तुरंत समझ जाएगा। कालांतर विधि में माल की गणना की जाती है। कालांतर विधि में माल की गणना की जाती है एक निश्चित अवधि के पश्चात। जब भी एक निश्चित अवधि हो जाए उसके बाद माल की गणना की जाती है। निरंतर सूची का विषय आशय क्या है? जब भी आप निरंतर सूची का विषय की बात करते हैं, ऐसे सिचुएशन में निरंतर सूची की जब भी आप बात करते हैं, ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, प्रत्येक निर्गमन पर जो कुछ भी निर्गमन हो उस पर माल भंडार का स्टॉक क्या है और उसे ज्ञात करने की जो विधि होती है उसे कहेंगे निरंतर सूची विधि, उसे कहेंगे निरंतर सूची विधि। यहाँ तक सभी को क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखिए क्या दिया है हमें और आगे क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे ही आगे पहुंचते हैं, अर्धनिर्मित माल है। अर्धनिर्मित माल है जो वर्क इन प्रोग्रेस जिसे कहोगे आप, अर्धनिर्मित माल है जिस माल पर उत्पादन का कार्य प्रारंभ हो चुका है, जिसका, जिस पर माल का उत्पादन कार्य प्रारंभ हो चुका है उसे कहोगे work in progress, work in progress, अर्धनिर्मित माल जिसे कहा जाएगा।
अब देखते हैं कच्ची सामग्री के मूल्यांकन की उचित विधि क्या है। कच्ची मूल्यांकन सामग्री की उचित विधि क्या है? तो सबसे इंपॉर्टेंट है कच्ची सामग्री के लिए उचित विधि है उस चीज़ की लागत मूल्य क्या है, कॉस्ट वैल्यू पे हमें ध्यान देना चाहिए। निम्नलिखित में से स्टोर्स क्या है? जब भी स्टोर्स की बात होती है, जब भी स्टोर्स की बात होती है तो हमारे सामने छोटी छोटी चीज़ जैसे कीले, सरेस, ये सब पकड़े जाएंगे स्टोर्स में, मगर फुटकर औजार, लकड़ी, ट्यूबलाइट ये सब स्टोर्स में पकड़े नहीं जाते हैं। आगे जैसे ही आप चलते हैं, कच्ची माल, कच्ची सामग्री के मूल्यों में गिरावट जब आ गए, और जब भी कच्ची कच्ची सामग्री के मूल्यों में गिरावट आने पर इसका मूल्यांकन करना चाहिए। किस पर गिरावट आ गई है तो आपको हमेशा फोकस करना चाहिए बाजार मूल्यों पे। किस पे फोकस करना चाहिए? बाजार मूल्यों पे फोकस करना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे सामने है कम मूल्य का माल जो उत्पादन में अप्रत्यक्ष रूप में सहयोग करता है वो क्या कहलाएगा, जिसे क्या कहेंगे? कम, हमें कहते हैं कि कम मूल्य का माल जो उत्पादन में जो उत्पादन में अप्रत्यक्ष रूप में सहयोग करता है वो क्या कहलाएगा? तो वो हमें बता रहा है स्टोर्स कहलाएगा। क्या कहलाएगा उसे? स्टोर्स कहलाएगा। कम मूल्य का माल जो उत्पादन में अप्रत्यक्ष रूप में सहयोग करता है, कम मूल्य का माल जो कम उसकी कॉस्ट है, अप्रत्यक्ष रूप में वो पार्टिसिपेट कर रहा है, उससे आप कह सकते हो स्टोर्स। क्या कह सकते हो? स्टोर्स। निम्नलिखित में निर्मित माल क्या है? जब भी आप निर्म, निर्मित माल की बात करते हो, निर्मित माल की जब भी आप बात करो तो उसे कहोगे कि जो माल डिलीवरी के लिए रखा गया है, डिलीवरी हेतु रखा गया माल, उसे आप कहोगे निर्मित माल। माल भंडारण के मूल्यांकन से संबंधित लेखा मानक कौन सा है? जब भी आपको ये ऐसा समझ में आए तो वो वहाँ पे काम करता है लेखा मानक टू, ए एस टू, माल भंडारण के मूल्यांकन के ए एस टू आता है, वहाँ पे लेखा मानक, लेखा मानक टू काम करता है। माल भंडारण के मूल्यांकन से संबंधित लेखा मानक के अनुसार माल भंडार का मूल्यांकन करना चाहिए। कब करना चाहिए? जब भी, कब करना चाहिए? ऐतिहासिक, हमेशा उसे हिस्टोरिकल कॉस्ट पे करना चाहिए, जो प्राप्य मूल्य है या फिर मतलब क्लोजिंग स्टॉक जिसे कहोगे, इसमें से दोनों में से जो भी कुछ कम हो उस पे करना चाहिए। मूल्यांकन ऐतिहासिक कॉस्ट या फिर लोवेस्ट वैल्यू पे किया जाती है। किस पे किया जाती है? लोवेस्ट वैल्यू पर। नेक्स्ट आपके सामने है प्रमाणित मूल्य विधि में निर्गमन मूल्य क्या होता है। निर्गमन मूल्य की जब भी आप बात करो तो ऐसे सिचुएशन में प्रमाणित मूल्य में जब भी प्रमाणित मूल्य की बात होती है तो वो दोनों से भिन्न मूल्य होता है, स्टैंडर्डाइजेशन से भिन्न होता है। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को?
बढ़ते हुए कीमत स्तर में निर्गमन के शेष रहे स्टॉक का मूल्य तुलनात्मक रूप से लिफो विधि में, लिफो, लिफो हमेशा, लिफो हमेशा लेटेस्ट पे काम करता है, लिफो हमेशा लेटेस्ट पे काम करता है। तो ऐसे सिचुएशन में हमें उसे मिनिमम पे ध्यान देना चाहिए। किस पे ध्यान देना चाहिए? न्यूनतम पे, मिनिमम पे ध्यान देना चाहिए। उत्पादन विभाग को निर्गमन के पश्चात शेष रहे स्टॉक का मूल्य बढ़ते हुए कीमत स्तर के समय सर्वाधिक होता है। उत्पादन विभागों को निर्गमन के पश्चात शेष रहे स्टॉक का मूल्य बढ़ते हुए कीमत स्तर के समय सर्वाधिक होता है। कौन से सिचुएशन में होता है? तो वो होता है फीफो। कौन सा होता है? फीफो मेथड से। कौन सा होता है? फीफो मेथड से। हमें ये ध्यान देना चाहिए। सामग्री निर्गमन के मूल्यांकन की किस विधि में कालांतर एवं निरंतर विधि से ज्ञात स्टॉक का मूल्य समान रहता है? किसमें ये समान रहता है? तो वो होता है फीफो मेथड में। हमेशा सामग्री निर्गमन के मूल्यांकन की किस विधि में कालांतर और निरंतर, जहां पे आपको टाइम बाउंडेशन दिखेगा, विधि से ज्ञात स्टॉक का मूल्य समान रहता है, वो है फीफो मेथड में। फीफो मेथड में कि नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि कीमत बढ़ने की, कीमतें बढ़ने की स्थिति में उत्पाद लागत में वृद्धि होती है, ये संकल्पना कौन सी है? कीमतें बढ़ने में स्थिति में जब भी कीमत बढ़ने लगे ऐसे सिचुएशन में उत्पादन भी बढ़ता है, ये हमेशा आपको दिखाई देगा लेटेस्ट मेथड, करंट मेथड, जिसे आप कहते हो लिफो मेथड। न्यूनतम स्टॉक विधि, न्यूनतम स्टॉक विधि का मूल्यांकन किया जाता है, किस पे किया जाता होगा ये बताइए? तो ये किया जाता है स्थायी संपत्तियों की भांति लागत मूल्य पर। न्यूनतम स्टॉक विधि, न्यूनतम मात्रा का मूल्यांकन किया जाता है स्थायी संपत्तियों की भांति लागत मूल्य पर, जो कुछ भी हो लागत मूल्य पर किया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं हमारे सामने ये भी, ये भी सेमी क्वेश्चन था। तो ये न्यूनतम स्टॉक विधि में न्यूनतम सीमा से अधिक सामग्री का निर्गमन किस मूल्य पर किया जाता है? तो वो किया जाता है चालू संपत्तियों पर लागू नियम से, चालू संपत्तियों के लागू नियम से किया जाता है। बाजार में कीमतें अधिक है लेकिन उत्पादन, उत्पाद की लागत कम आ रही है, ऐसे सिचुएशन में सामग्री का निर्गमन किया गया हो तो क्या होगा? तो ऐसे सिचुएशन में लिफो विधियों से हमें काम करना चाहिए। लिफो जो विधि है उसके हिसाब से हमें काम करना चाहिए।
अब हमें क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है कि फीफो विधि में चिट्ठे की स्थिति कैसी होती है। फीफो विधि में हमें चिट्ठी की स्थिति पूछ रहे हैं तो वो होती है विश्वसनीय। कैसी होती है? विश्वसनीय होती है। लिफो विधि में चिट्ठा प्रकट करता है। लिफो विधि में चिट्ठा क्या प्रकट करता है? लिफो विधि में चिट्ठा त्रुटिपूर्ण आर्थिक स्थिति प्रकट करता है। त्रुटिपूर्ण आर्थिक स्थिति प्रकट करता है लिफो में। फीफो विधि में चिट्ठे के प्रकट सामग्री क्या होती है? फीफो विधि में आप हमें नवीनतम लागत मूल्य पे काम करना दिखाई देता है। साथ ही साथ स्पीति विधि में निर्गमन मूल्य क्या ज्ञात कीजिए। जब भी आप 26 की बात करें ऐसे सिचुएशन में होता है कुल लागत, कुल लागत को अगर आप बटा करते हैं शुद्ध सामग्री से, ऐसे सिचुएशन में ये होता है। स्पीति विधि में निर्गमन मूल्य को ज्ञात ऐसे किया जाता है। 27 क्वेश्चन की बात करते हैं तो निर्गमन की विभिन्न विधियों में बढ़ते हुए मूल्यों की स्थिति से सर्वोचित विधि क्या है? सर्वोचित विधि इसमें आता है स्पीति विधि। कौन सी विधि होती है? स्पीति विधि। कौन सी विधि? स्पीति विधि। अब आगे देखते हैं, उत्पादन विभाग द्वारा भंडार विभाग को लौटाई गई सामग्री का मूल्यांकन किया जाता है। किससे किया जाता होगा? आप लोग भी जानते हो किससे किया जाता होगा। यहाँ पे किया जाता है मूल्य जिस पर निर्गमन किया गया था उससे किया जाता है, जिससे निर्गमन किया गया था। अब आगे पूछ रहा है कि व्यापारी द्वारा पूर्तिकर्ता को सामग्री लौटाने पर फीफो मान्यता के अनुसार मूल्यांकन कब होना चाहिए? मूल्यांकन कब होना चाहिए? जब भी ऐसी बात हो, जब भी ऐसी बात हो, ये होता है कि जिस दिन उसे लौटाने की तिथि को सबसे पुराना वैल्यू, सबसे ओल्डेस्ट के इस पे हमें ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट हमसे पूछा गया है, चलिए थर्टी नंबर का क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है कि सामग्री के सामान्य क्षय हेतु उत्तरदायी कारण है। किस चीज़ के कारण है, किस चीज़ के कारण है हमें वो देखना चाहिए। तो उसकी सामग्री का स्वभाव कैसा है, सामग्री का स्वभाव यह भी एक उत्तरदायी कारण है। तैयार माल का मूल्यांकन कब किया जाता है? तैयार माल का मूल्यांकन कब किया जाता है? तो तैयार माल का जब भी मूल्यांकन हो ऐसे सिचुएशन में बाजार मूल्य और लागत मूल्य, बाजार मूल्य और लागत मूल्य इनमें से जो भी कुछ कम हो उस पे किया जाता है। निम्नलिखित में से निर्मित माल का हिस्सा कौन सा है? निर्मित माल का हिस्सा कौन सा है? जो पसंद वापसी का शर्त माल है, भैया वापस कर दिए ये भी तो निर्मित माल है। चालनी पर माल ये भी है, मार्ग में माल, ये सारे हम डिटेल में एक्सप्लेनेशन कर चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में, तो आप एक बार वीडियो देख लीजिएगा।
निर्मित माल में शामिल किया जाता है। निर्मित माल में क्या शामिल किया जाता है? तो निर्मित माल में, निर्मित माल में चालानी पर माल पकड़ा जाएगा। मूल्य लागत में शामिल है। मूल्य लागत में क्या शामिल है? हमें देखना चाहिए कि मूल्य लागत में क्या शामिल है। मूल्य लागत में हमें प्रयुक्त कच्ची प्लस जिस पे आप प्रयुक्त कच्ची, प्रत्यक्ष श्रम, अप्रत्यक्ष व्यय, ये सब आते हैं। यही चीज़ हम इंग्लिश में भी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप प्रीवियस लेक्चर देखिए, वहाँ पे इंग्लिश में भी आपको समझ में आएगा। कारखाना लागत का आशय है, कारखाना लागत का क्या आशय होता है? तो कारखाना लागत का ये आशय होता है कि मूल लागत के साथ साथ कारखाना का उपरिव्यय कितना है, उपरिव्यय कितना है। अर्धनिर्मित मात्र के मूल्यांकन की सर्वोचित विधि है। अर्धनिर्मित की मात्र की सर्वोच्च विधि किसमें है? तो जिसे आप कहोगे, जिसे आप कहोगे कारखाना लागत के आधार पर, कारखाना लागत के आधार पर होता है। सामान्य क्षय के लेखांकन की दो विधियां हैं। सामान्य क्षय के लेखांकन की दो विधियां हैं, जिसमें आता है स्फीति विधि। कौन सा आता है? स्फीति विधि, स्फीति विधि। यहाँ तक आपको समझ में आ चुका होगा। तो देखते हैं आगे का क्या पूछा गया है हमें। तो असामान्य लेख क्षय का लेखा कैसे किया जाता है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि असामान्य लेखा कैसे किया जाता है, तो वो किया जाता है लागत लाभ माइनस हानि खाते में लिया जाता है। ठीक है, ये पकड़ा जाएगा असामान्य क्षय को, जिसे आप कहते हो लॉसेस एक हिसाब से। तुल्य उत्पादन का आशय क्या है? जब भी आप तुल्य उत्पादन का आशय पकड़ते हो, तुल्य उत्पादन का जब भी आप आशय पकड़ो, ऐसे सिचुएशन में अर्धनिर्मित इकाइयों का निर्मित इकाइयों में परिवर्तन से तुल्य उत्पादन का मतलब होता है। फुटकर औजारों का मूल्यांकन किया जाता है। जो जब भी फुटकर औजारों का मूल्यांकन करा जाएगा, ऐसे सिनारियों में हमें पुनर्मूल्यांकन वैल्यू पर ध्यान देना चाहिए, उसे पुनर्मूल्यांकन वैल्यू पे हमें ध्यान देना चाहिए। सामग्री आवर्त का सूत्र क्या है? सामग्री आवर्त का सूत्र है material consume divide by average stock. Material consume divide by average stock it's is equal to सामग्री आवर्त, इसे कहेंगे। ठीक है, तो जैसे ही आप आगे चलते हो तो हमें एक चीज़ मिलता है, कम आवर्त वाली सामग्री स्टोर में होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? तो वहाँ होनी चाहिए न्यूनतम स्तर पर, न्यूनतम स्तर पर आपको स्टोर होनी चाहिए। स्टॉक आवर्त का आशय क्या है? जब भी आप स्टॉक आवर्त की बात करो, ऐसे सिचुएशन में स्टॉक आवर्त है क्या, अगर ये समझना है, ये समझना है तो हमें ध्यान देना चाहिए किसी भी निश्चित अवधि में प्रयुक्त सामग्री का औसत सामग्री से कितना अनुपात है, ये हमें देखना चाहिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि वेड विश्लेषण, जब भी आप वेड विश्लेषण की बात करते हो तो वहाँ किस प्रयोग में वांछनीय है, तो ये किस प्रयोग में वांछनीय है? जब भी स्पेयर पार्ट इंडस्ट्री में वेड विश्लेषण स्पेयर पार्ट इंडस्ट्री में काम नहीं करता है, ठीक है, वांछनीय है, ऐसे कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट जब भी आप चलें तो स्टॉक के महत्व पर आधारित स्टॉक के नियंत्रण तकनीक कौन से है? नियंत्रण कंट्रोल की बात कर रहा है, स्टॉक के नियंत्रण के आधार पर जब भी हम बात करें तो वहाँ होता है वेड विश्लेषण, जो स्टॉक के कंट्रोल पे बात करता है, वेड वेल वेड एनालिसिस पे। एबीसी में से अ वर्ग में रखने वाली, अ वर्ग में सर्वाधिक मूल्य सामान्य तो सर्वाधिक रखा जाता है, ए में सर्वाधिक, ए में क्या रखा जाता है? सर्वाधिक मूल्य वाला। जैसे ही सामग्री नियंत्रण की मूल्य पर आधारित तकनीक है, जब भी सामग्री नियंत्रण मटेरियल कंट्रोल पे अगर आप ध्यान देते हो तो उस पर कौन काम करता है, तो वो होता है एबीसी एनालिसिस, जिसमें हाई, हाई टाइड ऐसे सब होते हैं। इसके पूरा डिटेल प्रीवियस लेक्चर में हो चुका है। बिन का आशय क्या है? जब भी आप बिन की बात करो, बिन जहाँ ऐसी सामग्री का स्थान जहाँ वो सामग्री रखा गया है। क्रय मांग पत्र तैयार किया जाता है। क्रय मांग पत्र कब तैयार किया जाएगा? जब आपकी क्या होगी, भंडारण विभाग द्वारा। जब भंडारण विभाग क्या करेगा, डिमांड करेगा, तब उसी सिचुएशन में क्रय मांग पत्र बनेगा। सामग्री बजट आधारित है। सामग्री की बजट किससे आधारित है? तो उपयुक्त सभी में से आधारित है, जिसमें पूंजी की उपलब्धता होनी चाहिए, भंडारण की सुविधा होनी चाहिए और मौसमी उपलब्धि और एवं उसके मांग भी होने चाहिए। ये हमें ध्यान देना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जहां हमें पूछा जाएगा ये वाला क्वेश्चन, स्टॉक नियंत्रण अनिवार्य है। स्टॉक नियंत्रण किसके लिए अनिवार्य है? तो वो है कच्ची सामग्री का प्रवाह निरंतर बनाए रखने के लिए, क्रय लागतों की न्यूनता लाने के लिए, कार्यशील पूंजी के प्रभावीकारी उपयोग हेतु। ये सभी के लिए हमें इंपॉर्टेंट होते हैं स्टॉक नियंत्रण। क्या होते हैं? स्टॉक नियंत्रण। माल भंडार नियंत्रण का उद्देश्य क्या है? माल भंडार उद्देश्य क्या है? तो सबसे इंपॉर्टेंट है अनावश्यक क्रय को रोकना। माल भंडारण का मतलब होता है अनावश्यक क्रय को रोकना, उत्पादन हेतु निरंतर सामग्री उपलब्ध करा देना, यही उसका मेन हेतु होता है। जब भी आप आगे की बात करें, निम्नलिखित में भंडारण लागत का उदाहरण क्या है? तो भंडारण लागत का उदाहरण जब भी आप देखो तो वहाँ <clears throat> पूंजी की ब्याज पे हमें ध्यान देना चाहिए, पूंजी की ब्याज पर हमें ध्यान देना चाहिए। आर्थिक आदेश मात्रा का आदेश है, आर्थिक आदेश मात्रा का आशय तो ये होता है सामग्री क्रय एवं संधारण लागतों में मितव्ययिता हो, उसमें मितव्ययिता हो, आर्थिक आदेश का मात्रा का ये यही होना चाहिए। जब भी आप सामग्री क्रय की त्वरित कार्यवाही अनिवार्य हो जाती है, यदि सामग्री मात्रा स्तर पहुंच जाए, ऐसे सिचुएशन में क्या होगा? ऐसे सिचुएशन में बस संकट पहुंच, संकट सिचुएशन में संकट आ जाए कुछ, उसी सिचुएशन में सामग्री की त्वरित कार्यवाही अनिवार्य हो जाती है। R D B M S, R D B M S, R D B M S हमें क्या देता है? जब भी आप R D B M S की बात करते हो, आर डी बी एम एस हमें वन टू वन रिलेशनशिप बनाने के लिए इंपॉर्टेंट देता है, वन टू मेनी रिलेशनशिप और मेनी टू मेनी रिलेशनशिप। तो ये रिलेशनशिप पे ही ध्यान देता है भाई। R D B M S relationship एक से बनाओ, एक से ज़्यादा बनाओ, अरे बहुतों से बनाओ, R D B M S. Fifty seven question देखते हैं कि इनमें से कौन सा डेटाबेस एप्लीकेशन नहीं है। तो डी बेस है, सी बेस है, पर्सनल ओरेकल भी है, मगर एडिट ऐसा कोई, एडिट करके ऐसा कोई एप्लीकेशन नहीं है। जस्ट ए मिनट, पानी पी लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया डाटाबेस कौन सा है? माइक्रो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया है एक्सेस, जिसे कहोगे M S Access. M S Access Microsoft के द्वारा बनाया गया है। अब आगे चलते हैं, जिसमें हमें क्वेश्चंस मिल रहा है 59 नंबर। R D B M S के कुछ गुण बताइए। आर डी बी एम एस की जब भी आप गुणों की बात करते हैं तो आपको सत्यता समझ में आती है, समयानुसार काम करता है, उसके रिलेशनशिप की बात समझती है, तो इसीलिए हमें आंसर मिलता है उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। अब आगे चलते हैं, आपको पता चलता है कि H T T P hypertext transfer protocol में वेब ब्राउज़र का क्या रोल है, वेब ब्राउज़र का क्या रोल है। तो यहाँ जब भी आप वेब ब्राउज़र का काम करते हो तो ये क्लाइंट की तरह काम करता है। वेब एच टी टी पी एक क्लाइंट की तरह काम करता है। यू आर एल का भाग कौन सा नहीं है, यू आर एल का कौन सा भाग नहीं है, ये पूछ रहा है कि यू आर एल का कौन सा भाग नहीं है। तो हमेशा याद रख लीजिए, पाथ तो होते हैं, उसके कुछ प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल भी होते हैं, पोर्ट भी होते हैं, पोस्ट नाम का ऐसा कोई चीज़ नहीं होता है। किस कैरेक्टर का उपयोग एच टी टी पी नाम और वैल्यू के अलग करने के लिए यूज़ किया जाता है, तो वो आप लोग भी जानते हो।
आप लोग भी जानते हो किस कैरेक्टर का ये पूछ रहा है, किस कैरेक्टर का उपयोग H T T P hyper text transfer protocol के लिए यूज़ किया जाता है, तो वो होता है इज इक्वल टू और एंड के, इज इक्वल टू और एंड। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? सभी इंटरनेट डब्ल्यू डब्ल्यू का भाग नहीं है, सभी इंटरनेट डब्ल्यू डब्ल्यू का भाग नहीं है, हाँ ये सही है। और आगे ये पूछ क्या रहा है, क्या सही है? ये क्या है? एच टी टी पी का डिफ़ॉल्ट पोर्ट 80 है, एग्जैक्टली ये भी सही है। तो यहाँ पे पूछा और क्या पूछा है, एच टी टी पी हमेशा एच टी एम एल में फाइल तैयार करता है, बिल्कुल गलत, ऐसा कुछ नहीं होता। कंप्यूटर को निरीक्षण करने का प्रारंभिक गुण क्या है? कंप्यूटर को निरीक्षण करने का प्रारंभिक गुण है कम टेक्निकल ज्ञान की जरूरत होना चाहिए, कम टेक्निकल ज्ञान की जरूरत होना चाहिए, तभी तो आप कंप्यूटर बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो। लैंड एडमिनिस्ट्रेशन घिरा हुआ होता है, किससे घिरा होता है? लैंड एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा प्रोग्राम के दायित्व से घिरा होता है, जो कुछ प्रोग्राम हो उसके दायित्व से ये घिरा हुआ होता है। नेक्स्ट, निम्न में किसका प्रोसेस प्रोसेसर के साथ एप्लीकेशन में होता है? प्रोसेस प्रोसेसर और एप्लीकेशन के साथ होता है, किसका प्रोसेस प्रोसेसर के साथ होता है, जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर होता है फ्रंट एंड और बैक एंड, ये दोनों होता है, front end and back end. यहाँ तक क्लियर है आपको? चलिए यही चीज़ हमें क्वेश्चंस और कैसे पूछें ये देखते हैं। जस्ट ए मिनट, ये आ गया क्वेश्चन। देखिए क्या पूछा है, एक टेबल को एक से अधिक टेबल के साथ संबंध किस रूप में होता है? जब भी एक टेबल का एक अधिक से संबंध बनता है, ऐसे सिचुएशन को आप कहते हैं एक से बहुल संबंध। एक से जब भी बहुल संबंध हो ऐसे सिचुएशन में। निम्न में किस फॉर्मेट को एप्लीकेशन में सीधे नहीं डाला जा सकता? सीधे नहीं डाला जा सकता तो वो फॉर्मेट होना चाहिए अपने पास, एनालिसिस मॉडल को नहीं डाल सकते, object oriented model, E R model, इन सबको आप डाल सकते हैं। डाटाबेस की साइज किसमें मापा जाएगा? डाटाबेस हमेशा, डाटाबेस हमेशा गीगाबाइट से मापा जाता है, डाटाबेस हमेशा गीगाबाइट से मापा जाएगा। डाटाबेस को लॉकिंग लेवल क्यों कहा जाता है? तो डाटाबेस को लॉकिंग लेवल क्यों कहा जाता होगा सोचिए, तो क्योंकि इसमें हिरार्की जो सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड है, जो H S, H S A M, ये जो hierarchical, hierarchy sequential access method से इसे लॉकिंग लेवल कहा जाएगा। H S, H S A M का पूरा क्या नाम है? हिरार्कियल, हिरार्कियल जल्दी बताइए, अभी तो हुआ 71, इसका नाम क्या होना चाहिए?
Hierarchical sequential access method, hierarchical sequential access method. Data security database में कैसे जुड़ा होता है? डाटा सिक्योरिटी डाटाबेस में हमेशा प्रत्यक्ष रूप में जुड़ा होता है, प्रत्यक्ष रूप में जुड़ा होता है। निम्न में से कौन सा लॉजिकल डेटाबेस स्ट्रक्चर नहीं है? लॉजिकल डेटाबेस स्ट्रक्चर नहीं है तो वो है चेन सिस्टम। कौन से है? Chain structure. Logic से संबंधित डाटा जब समूह में होता है तब वो क्या कहलाएगा? जब भी ऐसी बात होगी ऐसे सिचुएशन को कहा जाएगा डेटाबेस। क्या बनाया जाएगा? डेटाबेस, डेटाबेस बनाया जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो चुका है तो चलते हैं आगे। ये क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन देखिए 75 क्या पूछा है, ऐसा की जिसका उपयोग केवल पहचान के लिए की जाती हो। जब भी पहचान की बात होती है, पहचान की जब भी बात होती है तो ऐसे सिचुएशन में नॉन इंटेलिजेंट कीज होते हैं। Non intelligent keys, non intelligent keys. D B two S Q L servers इत्यादि क्या है? ये सब जो है, ये सब है database manager. D B two S Q L server ये सब डेटाबेस मैनेजर है। प्रोटोकॉल लैंग्वेज में मशीन लैंग्वेज को किस में बदलती है? मशीन लैंग्वेज प्रोटोकॉल सिस्टम में जब भी आप देखो machine language compiler, compiler language में जब भी बदली जाती है, प्रोसीजर, प्रोसीजर लैंग्वेज जो मशीन लैंग्वेज में बदली जाती है उसे बोलते हैं कंपाइलर। कंपाइलर प्रोसीजर से मशीन लैंग्वेज में। इनमें से कौन सा स्पूलर का परिचय देता है? इनमें से कौन सा स्पूलर का परिचय देता है? तो वो चीज़ है बफर के बीच इनपुट आउटपुट डिवाइस। बफर के बीच इनपुट आउटपुट डिवाइस यही काम करता है। 79 की जब भी आप बात करो, सिस्टम कंट्रोल का प्रारंभिक दायित्व क्या है? प्रारंभिक दायित्व क्या है? यूजर ग्रुप डेवलप। जब भी यूजर ग्रुप डेवलप होता है सिस्टम कंट्रोल वहां से स्टार्ट हो जाती है। पोर्ट प्रोटोकॉल डिवाइस कंट्रोल क्या करता है? पोर्ट प्रोटोकॉल किस चीज़ में डिवाइस कंट्रोल करवाता है? तो वो है सिस्टम। किसमें है? सिस्टम में। वह पोर्ट जिसका उपयोग डाटा को मैनिपुलेट या फिर कंट्रोल करने के लिए किया जाएगा, डाटा को कंट्रोल या मैनिपुलेट करने के लिए किया जाएगा, उसे कहेंगे arithmetical logical unit, A L U, A L U. Filing की परंपरागत पद्धति कौन सी है? तो हमें परंपरागत पद्धति ढूंढना होगा। तो ऐसे सिचुएशन में परंपरागत पद्धति जब भी आप देखोगे तो ऐसे सिचुएशन में कौन सा बनता है? तो वो है बॉक्स फाइल। कौन सी फाइल होती है? Box file.
तो फाइलिंग की आधुनिक पद्धति बताइए। आधुनिक पद्धति बनती है खड़ी फाइल, ठीक है, खड़ी फाइल हमारी बनती है। निम्नलिखित में अगर आप जब भी ध्यान दो, परंपरागत फाइलों का एक जोड़ है। जब भी आप परंपरागत फाइलों की जोड़ देखते हैं तो आपको सीधे नजर आती है कि मेटल फाइल और बॉक्स फाइल ये परंपरागत फाइलों की जोड़ है। फाइलिंग की और कुछ कुछ चीज़ समझना चाहते हो तो फाइलिंग में निम्नलिखित में से कौन सी विधि सर्वोत्तम मानी जाती है? जब भी सर्वोत्तम मानने की विधि हो, जब भी सर्वोत्तम विधि मान, मानने की विधि हो, ऐसे सिचुएशन में लंबवत फाइलिंग की बात होती है। लंबवत फाइलिंग की, लंबवत फाइलिंग की कौन सी फाइलिंग विधि सबसे पुरानी है? सबसे पुरानी फाइलिंग विधि कौन सी है? तो वो है टैग फाइलिंग। कौन सी है? Tag filing. आगे चलते हैं, फ्रैंकिंग मशीन। फ्रैंकिंग मशीन के निम्नलिखित में से किस कार्य के लिए प्रयुक्त किया जाता है? जब भी फ्रैंकिंग की बात होती है, जब भी फ्रैंकिंग की बात होती है, ऐसे केस में आपको टिकट छापने के लिए काम होता है। टिकट छापने के लिए फ्रैंकिंग मशीन होता है। कार्यालय यंत्रीकर यंत्रीकरण का परिणाम क्या हो सकता है? इससे क्या होगा? कार्यालय यंत्रीकरण करने से, कार्यालय को जब भी आप यंत्रीकरण करने जाते हो, ऐसे सिचुएशन में आपकी कार्यालय की प्रशिक्षण की आवश्यकता बढ़ती है, कर्मचारियों का विरोध होता है और अधिक लागत हो सकती है। इसीलिए इसका आंसर उपरोक्त सभी है। खुले कार्यालय का दोष क्या है? जब भी कार्यालय खुला हो, जब भी कार्यालय हमेशा खुला हो, ऐसे सिचुएशन में खुले कार्यालय में आपको गोपनीयता रखना बहुत मुश्किल हो जाता है और कर्मचारियों में एकाग्रता नहीं होता, जो कोई भी आए कोई भी जाए, ऐसा हो सकता है। सुपरवाइज़र के <coughs> सुपरवाइज़र के रूप में छोटे कार्यालयों में कौन से कार्य करते हैं? तो वो कार्य करते हैं लेखाकार। कौन करते हैं? लेखाकार। तो ये थे आज अपने टोटल 90 क्वेश्चन जो हमने आज डिस्कस किए हैं। बाकी के लेक्चर सुनने के लिए ऐसे ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जितना हो सके फैलाइए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।